Panipat में तीन लड़ाइयां लड़ी गई। आखिर Panipat ही सबकी favourite battlefield क्यों रही है, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। जैसे कि आप जानते हो कि India is surrounded by mountains, तो कोई भी अगर इंडिया पे अटैक करना चाहता था तो उसे पासेस ढूंढने पड़ते थे और यहाँ पे एक पास मिल जाता था जिसको खैबर पास कहा जाता है। खैबर पास से आप इजीली Panipat तक पहुंच सकते थे, जो दिल्ली के बहुत पास था, और दिल्ली पे आप अटैक भी कर सकते थे। अगर आप यहाँ की लोकेशन चूज करते तो यहाँ पे डेजर्ट था, उसके अलावा कहीं कहीं पे हमें डेंस फॉरेस्ट भी देखने मिलते हैं, जिस कारण आर्मी को वहां से लेके जाना बहुत बड़ी रिस्क होती थी। और Panipat में ना ही कोई डेजर्ट, ना ही कोई डेंस फॉरेस्ट और ना ही कोई हिली टेरेन थी, इसीलिए ये एक बेस्ट लोकेशन थी। Panipat दिल्ली के करीब होने के कारण जो लोकल रूलर्स थे वो इजीली अपने वेपन्स और अपनी आर्मीज Panipat तक पहुंचा सकते थे। Panipat जो इसके आसपास फ्लैट ग्राउंड है, जिस कारण आप इजीली वॉर लड़ सकते थे। शेरशाह सूरी ने जो ग्रैंड ट्रंक रोड बनाया था वो Panipat के बहुत पास था, जिस कारण कॉन्करर्स इजीली Panipat तक पहुंच सकते थे। Panipat में मानसून रेनफॉल का ड्यूरेशन कम होने के कारण आप इजीली वॉर लड़ सकते थे। इस रीजन के आर्टिशंस और स्मिथ वेपन्स बनाने में बहुत एक्सपर्ट थे, जिस कारण यहाँ से वेपन्स बहुत इजीली अवेलेबल हो जाते थे।